जब प्यास लगता है तो हम लोगे स्प्राइट पीते हैं करते हैं कि आप भी देखा है किस तरह से अंदर जाकर के आपके शरीर को आप देखें उन्हें कि पहले के हम लोगों के दादा दादी जी लोग 100-100 बर्स जीते थे लेकिन क्यों जीते थे क्या उस समय यह कि लेकर को लाइट जो विए अगरोगर आया है अज कर घुल मार्किट में और हम लोग खोब पीते हैं खुब नजवाय करते हैं और जब प्यास लगता है स्प्राइट करते हैं बहुत आननद आ गया लेकि मैं बताऊंगा कि इस प्राइट में मैं इसको धरती के उपर कि इ इसलिए आप पूरे वीडियो में बने रहें क्योंकि बहुत बड़ा खुलासा हम करने वाले हैं किस तरह से अंदर जाकर कि आपके सरीर को खा रहा है बरबाद कर रहा है जो कहा जाता है अंतरी को कैसे जैसा रहा है कैसे लोग कैंसर प्रीत हो रहा है वह मैं आपको दिखाने तो चलिए आप यहां पाप देख सकता है तोईलेट है अब भै्स विच्ते होंगे कि हम पागल हो गए हैं कि तौइलेट के अंदर हम जा रहे हैं लेकिन हं पागल नहीं हुए भया आपको बताने के लिए अम त्वाइलेट मारना पड़ता है लेकिन स्प्राइट वाइट म कि बरबाद कर देगा तो चलते हैं कि इसका कमाल क्या है तो चलिए अब हम लोग इसको यूज करते हैं त्वालेट साफ करने में कि कितना कारगर है तो चलिए तो देख लिए अब हमारे केमरा के माधियम से बाध्रूम कितना गंदा है और जब हम इसको स्प्राइट को बीगेंगे और इसमें डालेंगे तो देखेगा या कितना साफ हो जाएगा हाला कि जब देखिए अब हमारे केमरा के माधियम से आप देख सकते हैं इस स्प्राइट को बीग रहे हैं देखिए बने रहा है आप हमारे वीडियो के माधियम से ये देखिए बाई वाह कितना साफ हो गया और आप देख सकते हैं इस स्प्राइट को जब बाहर हम यह भाई जब यह पर रिलेक्स मौसूस करता है तो में लोगों लगता है कि एकदम गर्मी का टाइम है और कितना देखिए अब देखिए आप वीडियो पर मारे माधियम से देख सकते हैं वहाँ देखिए वहाँ पर एकदम थोड़ा सा भी डाग नहीं रहागा अगर इस ब्र पहें तालीस रोपया का सप्राइट किस तरह से ट्वाइलेट को साफ कर दिया वेगर बरस्त मारें में चमका दिया लेकिन मैं आपको बता दो भाईया आप 45 रोप्या बर्बात मत करो सप्राइट और कोक एक रिषिट९ंग पीकर बरबात मत करो पाइसा भी बरबात जीवन पानी पीजिए अगर पीनाई है तो पीजिए के लिए इसा पीजिए करके बरबाद हो रहे हैं तो चलिए आप लोग शेर किजिए इसको इतना कि हरे एक बेक्ती के पास पहुंचे के ताकि लोग यह पीकर के जो मर रहे हैं 50-60 वर्त मुंस्किल हो जाता है आज कल जीना के बाद हम यह सब नहीं लेंगे कि जब तक हम लोग जागेंगे नहीं तब तक हमारी शरी की सुरक्षा नहीं होगी तो चलिए आप लोग इसको शेर किजिए और कमेंट करकर करके अपनी ज़यू रखिएगा कि आखी आप पीने से कितना हानिकारत कर सकता है यह करेंगे जाहिं